નમસ્કાર મારા વહાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો, આજે વાત કરીશું ધોરણ 7 અને વિષય હિન્દી પ્રથમ સત્રના કાવ્ય નંબર 5 हिन्द देश के निवासी काव्य का अभ्यास और स्वाध्याय सॉल्यूशन देखेंगे। पहली बार चैनल में आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। विद्यार्थी मित्रों, हम देखेंगे अभ्यास के प्रश्न नंबर 1। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न नंबर 1, हमारे देश की क्या विशेषता है? तो उत्तर आएगा, हमारे देश में भिन्न भिन्न रंग रूप और पहनावे वाले एवं अलग अलग भाषाएं बोलने वाले लोग रहते हैं। इसके बावजूद यहाँ के लोग एक है। इस तरह विविधता में एकता ही हमारे देश की विशेषता है। प्रश्न नंबर 2, सभी नदियाँ कब एक होती है? सभी नदियाँ अलग अलग स्थानों से निकलती है, इनके बहाव भी अलग अलग है, परंतु जब वे सागर में मिलती है तब एक हो जाती है। प्रश्न नंबर 3, सभी धर्मों का सार क्या है? तो उत्तर आएगा, सभी धर्मों का सार एक ही है, मनुष्य को बुराइयों से दूर रखना और उसे उन्नत बनाना। प्रश्न नंबर 2, शब्द पंखुड़ियों को उचित क्रम में रखकर वाक्य बनाइए। तो पहला वाक्य बनेगा, हम भारत देश के निवासी हैं। कोयल की आवाज़ मधुर होती है। हमें फूलों की तरह हंसते रहना चाहिए। गोले में से शब्द चुनकर अर्थपूर्ण વાક્ય બનાવીએ। તો વિદ્યાર્થી મિત્રો, તમે જોઈ શકો છો તેનું ઉદાહરણ છે કે સોહન ભણ રહા હે. તો અહીંથી આપણે સોહન જે છે એને સોહનને ઉઠાવ્યો છે. એવી રીતે બીજા બધાને વારાફરતી ઉઠાવી અને વાક્ય બનાવીશું. पहला वाक्य बनेगा, रिनल पढ़ रही है, रिनल खेल रही है, मेघा पढ़ रही है, मेघा खेल रही है, हरीश पढ़ रहा है, हरीश खेल रहा है, सोहन खेल रहा है। प्रश्न नंबर 3, काव्य पंक्तियों का भावार्थ समझाइए। हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है। तो हम उसका उत्तर लिखेंगे कि भारत देश में रहने वाले लोगों के रंग रूप पहनावे और भाषाएं भले ही अलग अलग हो, परंतु वे सब लोग एक हैं। यहाँ रहने वाले सभी लोग की मातृभूमि भारत ही है।
प्रश्न नंबर चार, औरत और लड़की के स्थान पर क्रमशः औरत की जगह पे आदमी और लड़की की जगह पे लड़का रखकर परिच्छेद को फिर से लिखिए। तो मित्रों, ये जो परिच्छेद है वो आपकी बुक में दिया हुआ है। हम सीता उसका उत्तर लिखेंगे कि एक मोटा आदमी जा रहा था, पीछे पीछे एक लड़का चल रहा था। लड़का छोटा और पतला था। आदमी को पता चला तो घूर कर बोला, ये लड़के मेरे पीछे पीछे क्यों चला चल रहा है? लड़का भोलेपन से बोला, मैं तो केवल छाव के नीचे चल रहा था। विद्यार्थी मित्रों, हम देखेंगे स्वाध्याय के प्रश्नोत्तरी। प्रश्न नंबर एक, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न नंबर एक, हिंदवासियों में किसी विविधताएं हैं? तो हम उत्तर लिखेंगे, हिंदवासी अलग अलग रंग और रूप के हैं। इनके पहनावे अलग अलग हैं। वे अलग अलग भाषा बोलते हैं। वे अलग अलग धर्मों को मानते हैं। इस प्रकार हिंदवासियों में अनेक प्रकार की विविधताएं हैं। प्रश्न नंबर दो, माला में कौन कौन से रंग एक रूप हुए हैं? तो उसका उत्तर आएगा कि माला में बेला, गुलाब, जूही, चंपा, चमेली आदि तरह तरह के फूल एक रूप हुए हैं। प्रश्न नंबर तीन, इस कविता में किन नदियों का उल्लेख है? तो उत्तर आएगा कि इस कविता में इन नदियों का उल्लेख है गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा और कावेरी। प्रश्न नंबर चार, नदियों में नदियों से हमें क्या संदेश मिलता है? तो उत्तर आएगा, हमारे देश में अनेक नदियां हैं, उद्गम स्थान अलग अलग है, वे अलग अलग मार्गों से बहती है, लेकिन अंत में वे सागर में मिलकर एक हो जाती है। इन नदियों से हमें ये संदेश मिलता है कि जैसे नदियां अलग अलग होकर भी एक हो जाती हैं, उसी तरह हमें भारतवासी अलग अलग होने पर भी एक होकर रहे। कोष्टक में जो समानार्थी शब्द नहीं है इन पर मित्रों गोल कीजिए और समानार्थी शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो पहला यहाँ पंथ, राह और रास्ता और पेड़ है, तो पेड़ उसका समानार्थी नहीं है। दूसरा है कुसुम, पुष्प, कांटा और फूल, तो कांटा है वो नहीं आएगा। आम, अनूठा, निराला और अनोखा, तो आम नहीं आएगा। जान, मनुष्य, मानव और स्त्री, तो स्त्री है वो नहीं आएगा। तो मित्रों, और जब दूसरे शब्द है वो समानार्थी शब्द है।
तो हम उसका वाक्य लिखेंगे, पंथ तो ये पंथ सरल नहीं है। राह, मुझे नई राह मिल गई। रास्ता, ये सीधा रास्ता है। प्रश्न दो का उत्तर लिखेंगे तो कुसुम, ये चमेली का कुसुम है। पुष्प, कमल के पुष्प जल में होते हैं। फूल, ये कितना प्यारा फूल है। अनूठा, ये चर्चा के लिए अनूठा विषय है। अनोखा, उसने अनोखा रास्ता पकड़ा। निराला, आपका हर ढंग निराला है। प्रश्न नंबर चार, जन तो कोटि कोटि जन तिरंगे को वंदन करते हैं। मनुष्य, दुनिया में तरह तरह के मनुष्य है। मानव, जिसमें मानवता हो वही मानव है। વિદ્યાર્થી મિત્રો, કાવ્ય નંબર પાંચનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન અહીં આપણે પૂર્ણ કરીએ છીએ. ત્યાર પછીના સોલ્યુશન મેળવવા માંગો છો તો આપેલી એન્ડ સ્ક્રીન ઉપર ક્લિક કરી અને મેળવી શકો છો.